वक्त तो फिर वक्त है गुजर ही जाएगा आज नहीं तो कल सब ठीक हो ही जाएगा कल तत वक्त की कमी थी जिन्दगी जाने किस रफ्तार से भाग रही थी और हम उसके पीछे ये जो दिन बीत रहे हैं इन्हें कहीं ख्वावों में देखा था हकीकत में हर किसी को वक्त से कितनी शिकायत थी कहीं कुछ राहत के पल नसीब हो, कुछ वक्त मिले अपनों के साथ गुजारने का बच्चों के साथ बैट कर वो बच्पन के खेल खेलने का एक दूसरे का काम में हाथ बटाने का दोस्तों से फुरसत में बाते करने का आज वक्त रुका है आज वक्त रुका है तो हम क्यों रुक नहीं पा रहे क्यों बेचैन हैं इन पलों को जी नहीं पा रहे कल क्या होगा कौन जानता है जो होगा अच्छा ही होगा ये यकीन खुद पर रखना है अपनों का खयाल रखना है और जरा सा होसला रखना है वक्त तो फिर वक्त है चाहे जितना भी बुरा हो गुजर ही जाएगा गुजर ही जाएगा नमस्ते, हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब, आशा करती हूँ कि आप सब अच्छे से होंगे, और सारे रूल्स और रेगूलेशन्स फॉलो कर रहे होंगे, जो भी आजकर उमको बताया जा रहे हैं, जिस तरह से, उनको बार-बार बोलने के लिए कुछ जरुवत नहीं है, मुझ को बहुत पसंद है, शायरी और इस तरह है कि जो मिनिंग्फुल पंटिया लिखी वही होती है, लाइन्स लिखी वही होती है, और आजकल के माहौल में ये इतनी जादा अच्छी लगी मुझ को, इसलिए मैंने आपको उनके साथ शेयर किया, आज इस टोपिक पर मैं ब्लॉग बनाने जा रही हूँ, वो है लॉग डाउन पीजे में हम खुश कैसे रह सकते हैं, जैसा कि आजकल हर एक कोई सभी परेशान है घर में रहके क्योंकि सबका रूटीन चेंज हो चुका है, जो आफिस जाते थे वो आफिस नहीं जा पारे, जो स्कूल जाते थे बच कि आफिसे बनाया कि मैं कुछ आपको पॉइंट्स बताऊं जिसमें जिसको अगर आप फॉलो करें तो वो सकता है कि कुछ पॉजिटिव आउटकम आए तो आज मैं आपको पांच ऐसे पॉइंट्स देने जा रही हूँ जो आप अगर फॉलो करेंगे तो उससे आप अपना कुछ ताइम अच्छे से स्पैंड कर सकते हैं तो आज के वड़ाप का मेरा पहला टिप और पहला पॉइंट फर्स पॉइंट है कि दू नॉट ओवर्थिंग प्लीज आप ओवर्थिंगिंग मत करिये यह बहुत बुरी बिमारी है जो अगर हम ओवर्थिंग करते हैं किसी तो आप हमेशा देखेगा हमको उसको सोचके ना टेंशन ही होता है और यह तर ऐसा टाइम चल रहा है अगर हम इसके लिए सोचने चलेंगे तो हमको सिर्फ टेंशन, स्ट्रेस, और इंसाइटी के लावा कुछ भी नहीं मिलेगा तो प्लीज दू नॉट ओवर्थिंग कि य हो गया तो सुचना चौड दीचे इसके हम ईंगेज के अपने चाहे को कहीं और इंगेज करेंगें इसमाइन को और डाइवाट करिए आप डाइवर्ट कहां कर सकते हैं, डाइवर्ट आप कर सकते हैं, अपनी पसंद की मूवीज देखके, अपने पसंद का म्यूजिक सुनके, या ऐसे काम करके जिनसे आपको करने से खुशी मिलती है, मूवीज आपको हर तरह की आजकल, सोशल मीडिया पर, ये प्लेटफॉर्म नेट्फ्लिक्स है, फायर स्टिक है, इसंद आप अवेलेबल थे आप अपनी पसंद की, जिस तरह की मूवीज़ आप चाहते हैं, वह देख सकते हैं, बीजामीज-ग हर mitigate, जिस तरह का पसंद हैं, पुरान रोमैंटिक गाने हैं, मुझिज अपर स्पिरिछिवन ड़ीज आप घर में ही रहके उसको अपनी पसंद की चीजे एंजॉय कर सकते हैं तो यह मेरा पहला टिप था कि प्लीज दू नॉट ओवर्थिंग डाइवर्ट यूर माइड इन डिफरेंट डायरेक्शन जो आपको करके खुशी मिले वो आप काम करिये सेकंड टिप प्लेए विद यूर केट्स पार्टनर और पेरेंस आपके घर में जो भी लोग हैं उनके साथ आप इस समय क्वालिटी टाइम स्पैन कर सकते हैं उनके साथ खेलिए देखिए आपके घर में बहुत सारे बोर्ट गेम्स निकल के आएंगे अगर गर में बच्चे हैं तो आपके घर में जो भी अवेलेबल हैं जिस भी तरह के अवेलेबल हैं आप उनको निकालिए उनमें खेलिए क्योंकि यह आपको देखिए आपको अपने पुरानी यादे भी ताजा कराएगा और एक अपको नई चीज मिलेगी जो आपने बहुत आइम से खोली ही नहीं तो बहुत तरह के गेम्स होते हैं घरों में इस पैशली जिन घरों में बच्चे हैं वहां पर तो आपके एक बनावा होगा जहाःकर आपने ऐसारह से बốn करके रखिए वहां जाकर अप देखिए आपको बहुत गेम्स मिलेंगे जैसे देखिए मैंने आजकल यह निकाला हुआ है जैस निकला हुआ है हम लोग चैस खेलते हैं मिलके इसी तरह से स्नेक्स एंड लेडर भी आप खेल सकते हैं ऐसे ही अगर आप देखेंगे तो प्ले कार्ड्स भी सब घरों में होते हैं बहुत सारे गेम है इस तरह के गेम्स आप जो बच्चों के साथ कहल सकते हैं अपनी फ हो सकते हैं और उससे आपका क्वालिटी टाइम भी स्पेंड होगा एक दूसरे के साथ में और आप बोर नहीं फिल करेंगे तो मेरी टिप नंबर 3 है नर्चर और होबीस सब की हमारे लाइफ में बच्पन से कुछ होबीस होती ही है वो आज ऐसा टाइम है जिनको हम आज आज हमें इतना अच्छा मिला है कि हम अपनी होबीस को आराम से उनके उपर फोकस कर सकते हैं और उनको फुल्फिल कर सकते हैं किसी को पेंटिंग का शौक होता है किसी को राइटिंग का शौक होता है किसी को कुकिंग का शौक होता है मुझे जैसे गार्डनिंग का शौक है तो आपकी कोई ना कोई आप ढूड़नेंगे तो आपको अपनी पुरानी बहुत सारी चीज़ ऐसे मन करेगा कि आज हम इतना टाइम मिला है उसको अराम से पूरा कर सकते हैं तो प्लीज उसको पूरा करिये और आप खुश होंगे बाद में जब यह टाइम निकल जाएगा ना तो आप खुद उस चीज को सोच के खुश होंगे कि हमने टाइम कि इतने अच्छे से से स्पैंड किया और हमारा ही इतना अच्छा आउटकम निकला इस चीज से तो प्लीज नर्चर और होबी इस तरह से भी आप यह अपना एक इस टाइम को पास कर सकते हैं तिप नंबर फोर जो मेरी फोर्थ टिप है वो है डीप क्लेटर और डीप लीन यूर होम यूर स्पेस इवन यूर इलेक्ट्रोनिक गजट्स यह आपको टाइम जो मिला है ना आप इसको ब आपकी किचेन और आपकी स्टडी टेबल आपकी बुक शेल्स में इतना सारा समान मेरेगा ना जो आप इसको डीटर करके किसी नीडी परसंट को जब यह पीरिट खतम हो जाएगा उसके बाद दे सकते हैं तो आप इसको ऐसे यूटिलाइज कर सकते हैं ताइम को डीप कर सक तो आपको बाद में खोदी अच्छा रगेगा इन चीजों के साथ में आप अपने इलेक्रोनिक गैजेट्स आपके लेप्टॉप हैं मोबाइल हैं उन में भी कई ऐसी फाइल होती हैं फोटोग्राफ होती हैं एप्स होती हैं जिनको डिलीट कर सकते हैं और उनको सौ्टिं आप कोई भी टाइम निकाल लीजे सुबह उठते हैं तो सुबह करिये शाम को कर सकते हैं तो शाम को करिये रात को करिये लेकिन एक्सरसाइज किसी भी फर्म में जरूर करिये या तो आप योगा कर सकते हैं या आप अरोबिक्स कर सकते हैं या तो आप सालसा कर सकते हैं या आप जुम्बा कर सकते हैं, किसी भी फॉर्म में आप एक्सरसाइज करिए और अगर आपको मेडिटेशन करना भी आता है तो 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 क्योंकि एक्सरसाइज हमारी बॉड़ी के लिए टॉनिक का काम करती है यह जो हमारा स्ट्रेसफुल पीरेड चल रहा है इसमें आप अगर एक्सरसाइज करेंगे तो आपको जिनों में खोदी इसको देखेंगे कि आपके अंदर कितना आपका माइंड सैटल होता जा रहा है और आपको फिर इतना स्ट्रेस नहीं होगा तो प्लीज आप इस पीरेड में एक्सरसाइज करना अभी एक अपने रोटीन में लेके आईए और इसका पॉजिटिव आउटकम देखिए तो यह थे मेरे पांच टिप्स जो मैं आज आपके साथ शेयर करना चाहा रही थी कि इस पीरेड में आप कैसे खुश रह सकते हैं कैसे अपना टाइम स्पैन कर सकते हैं इसके साथ ही मेरे पास में आज एक है और सर्फराइज है आपके लिए जो मैंने अभी यह दो तिन दिन पहले ही बनाया था वो मैं अझा अपके साथ शेयर कर रही हूँ ए यह फेहली light glass bowl यह देखिये यह मैंने अभी दो तिन दिन में ही बनाया है और इसमें आपको कुछ भी अफर्ट नहीं करना था, आपके पास में जो घर में समान रखा हुआ रहता है, कई बार हम कई ऐसी चीजें स्टोर करके रख लेते हैं, कि हम शाहिद इनको बाद में कभी यूज करेंगे, या हमारे काम में आ जाएंगी, तो उसी तरह से मेरे पास करना है, और कहीं बाहर नहीं जाना, कुछ नहीं करना, बस आपको अपनी क्रियेटिविटी यूज करनी है, और उसमें से बहुत कुछ निकल के आ सकता है, और आप उसको बाद में देखके कुधी खुश होंगे, तो आज के लिए बस इतना ही, मैं अपना व्लॉग इतना ही रखोंगी, आप प्लीज अगर आपको कुछ, इन में से कोई भी पॉइंट्स आपको अच्छे लगते हैं, तो उनको फॉलो कीजिए, और मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में, अगर आपने फॉलो किया या आपको उन में से क्या पॉसिटिव आउटकम मिला, और अपन हॉँएगगा, तो यह प्लीजा सो के लागते हैं, एक फॉएएगा में से कुछ, और मुझे चीजऑ रोगते हैं, एक हैं पॉलो को आपको दोगते हैं, जह खर आपको उनको उनको औरiezे बताशकिज़ का कहीं खेंगे हैं?